देखिए, मेडिकल स्टोर आप बेसिकली दो तरीके से खोल सकते हैं। या तो आप बी फार्मा, एम फार्मा या फिर डी फार्मा किए हों तब आप स्टार्ट कर सकते हैं, या फिर आपने इनमें से कुछ भी ना किया हो तब आप स्टार्ट कर सकते हैं। दोनों ही सिचुएशंस में आपको पता चलने वाली है आप किस तरीके से स्टार्ट कर सकते हैं। और ये M pharma, B pharma, D pharma क्या होता है ये भी आपको पता चलने वाला है क्या होता है। एक मेडिकल स्टोर खोलने के लिए आपको कितनी जगह की ज़रूरत पड़ती है, किस जगह पर आप खोलेंगे तो ज़्यादा अच्छा चलेगा, कितना इन्वेस्टमेंट होगा इसमें, आपको कितना प्रॉफिट हो सकता है। आज के इस वीडियो में ए टू जेड डिटेल्स मिलने वाली हैं, तो वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। नहीं देखेंगे तो बहुत सारे ऐसे पॉइंट मिस कर जाएंगे जिनके वजह से आपको बाद में पछताना पड़ सकता है। हेलो एंड welcome friends, मेरा नाम है Anoop Singh और आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल। इसी तरीके से और भी एजुकेशन से रिलेटेड वीडियोस देखने के लिए इस चैनल को अभी सब्सक्राइब करें और हाँ, साथ में आने वाले बेल आइकन को भी प्रेस कर दें ताकि आप किसी भी लेटेस्ट वीडियो की लेटेस्ट अपडेट मिस ना कर सकें। So let's get started. देखिए, अगर आप थोड़े से बड़े लेवल पर शॉप खोलते हैं, थोड़े से बड़े लेवल पर मेडिकल स्टोर खोलते हैं, इतने बड़े लेवल पर कि आप वहां पर एक ऐसे बंदे को रख सकें, नियुक्त कर सकें जिसने पहले से एम फार्मा, डी फार्मा या फिर बी फार्मा कर रखा हो। अब उसने अगर ये चीज़ पहले से कर रखी है तो आपको करने की ज़रूरत नहीं है, लाइसेंस उसी के नाम पर मिल जाएगा। बट अगर आप किसी छोटे शहर या फिर कस्बे या फिर गांव में एक मेडिकल स्टोर खोल रहे हैं जहां पर आप एक फार्मासिस्ट को नहीं रख सकते हैं, तो इस सिचुएशन में आपको खुद ही एम फार्मा, बी फार्मा या फिर डी फार्मा करना पड़ेगा, क्योंकि इसके बिना आपको लाइसेंस नहीं मिलने वाला है और लाइसेंस नहीं मिलेगा तो आप ड्रग सेलिंग नहीं कर सकते। अब ड्रग का मतलब नशा नहीं होता, दवाइयाँ भी होती हैं। अब आपको इतना तो पता चल गया कि आपको मेडिकल का लाइसेंस लेने के लिए एम फार्मा, बी फार्मा या फिर डी फार्मा करना पड़ेगा। पर ये एम फार्मा, बी फार्मा या फिर डी फार्मा होता क्या है, अब ज़्यादा टाइम नहीं लेते हुए बहुत ही आसान तरीके से समझ लेते हैं। तो नंबर वन, डी फार्मा का मतलब होता है डिप्लोमा इन फार्मेसी, जो कि दो साल का कोर्स होता है, प्लस तीन महीने आपको किसी ऐसे जगह पर रहना होगा जहां पर मरीज आते जाते हों, मतलब कि किसी हॉस्पिटल वगैरह में ट्रेनिंग लेनी होगी। अब वो सरकारी हॉस्पिटल हो तो ज़्यादा बेटर रहेगा। वहाँ पर अगर आप तीन महीने तक काम कर लेते हैं, उसके बाद आपको फार्मेसी इन डिप्लोमा का सर्टिफिकेट मिल जाता है। एंड बी फार्मा का मतलब होता है बैचलर इन फार्मेसी, जो कि तीन साल का कोर्स होता है, आपको करना ही करना होता है। जब तक आप तीन साल का कोर्स नहीं करोगे तब तक इसका सर्टिफिकेट आपको नहीं मिल सकता है। और एम फार्मा का मतलब होता है मास्टर ऑफ फार्मेसी, ये दो साल का कोर्स होता है और इसको भी आपको करना ही करना होता है। अब जब एक बार आपकी फार्मेसी कंप्लीट हो जाती है तो आप स्टेट फार्मेसी काउंसलिंग में रजिस्टर कर सकते हैं। इसको आप ऑनलाइन भी कर सकते हैं, कोई ज़रूरी नहीं है कि भाई ऑफलाइन ही करना पड़े। अब बेसिकली एक फुटकर मेडिकल शॉप मतलब रिटेल मेडिकल शॉप अगर आप स्टार्ट कर रहे हैं तो आपको केंद्रीय औषधि मानक नियंत्रण संगठन के पास जाकर अप्लाई करना होगा, या फिर आप राज्य औषधि मानक नियंत्रण संगठन के पास जाकर भी इसको अप्लाई कर सकते हैं। नाम वैसे बड़े छोटे छोटे हैं, मगर बेसिकली अब यहाँ पर क्या करना है, आपको एक बेस्ट लोकेशन चुनना है। ये मैं हर वीडियो में बोलता हूँ कि एनी बिजनेस के लिए उसका लोकेशन निन्यानवे पॉइंट नौ परसेंट मायने रखता है कि भाई वो चलेगा या फिर नहीं चलेगा या फिर कैसा चलेगा। और इस बिज़नेस में भी आपको लोकेशन का बहुत ही ज़्यादा ध्यान रखना है। इसका लोकेशन क्या होना चाहिए, लगभग लगभग किसी हॉस्पिटल के फ्रंट में होना चाहिए। अगर गवर्नमेंट हॉस्पिटल है फिर तो बहुत ही ज़्यादा बेटर है, बट अगर गवर्नमेंट हॉस्पिटल नहीं है तो आप किसी प्राइवेट हॉस्पिटल के सामने भी इसको स्टार्ट कर सकते हैं। देखिए बेसिकली बाहर ये बहुत ज़्यादा कम चलेगा, बट अगर किसी हॉस्पिटल के फ्रंट में होगा, सामने होगा, तो चांसेस आपके बहुत ज़्यादा चलने के हो जाते हैं। अब इसको चलाने के लिए आप और क्या कर सकते हैं, तो इसको चलाने के लिए जो आपके आसपास में जो भी हॉस्पिटल्स होंगे तो वहाँ पर आप डॉक्टर से टाई अप कर सकते हैं कि ये जो प्रोडक्ट्स हैं ये हमारे पास अवेलेबल हैं, तो आपके पास अगर कोई ऐसा मरीज आता है जिनको इन प्रोडक्ट्स की ज़रूरत है तो आप हमारे पास रिकमेंड कर दीजिएगा, हम उसको प्रोडक्ट दे देंगे और बीच में कुछ परसेंट जो है वो डॉक्टर को भी दे दिया जाता है। तो ऐसे में आपकी मार्केटिंग बहुत अच्छे तरीके से हो जाती है। अब इसमें एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ आपको क्या करना होगा कि अपने एरिया के किसी थोक विक्रेता से संपर्क करना होगा। बहुत सारे फार्मा आपके एरिया में खुले होंगे जो कि छोटे छोटे मेडिकल स्टोर पर या फिर छोटे छोटे हॉस्पिटल्स तक दवाई पहुंचाते हैं। आप उनसे संपर्क कर सकते हैं, उनकी कंपनी के साथ जुड़ सकते हैं या फिर उनसे आप प्रोडक्ट माल खरीद सकते हैं और उसको आगे सप्लाई कर सकते हैं और वो आपके घर तक वो प्रोडक्ट पहुँचा जाएंगे, आपको लेने जाने की भी ज़रूरत नहीं होगी। अब बात करते हैं इसमें इन्वेस्ट कितना होगा और अप्रॉक्स इनकम कितनी होगी। तो देखिए जगह ज़मीन तो आपको अपने हिसाब से देखना होगा कहाँ पर आप स्टार्ट करेंगे कहाँ पर नहीं स्टार्ट करेंगे। पर मैं अगर दवाई दवाई की बात करूँ तो स्टार्टिंग में आपको कम से कम डेढ़ से दो लाख रुपए का तो प्रोडक्ट इन्वेस्ट करना ही होगा पैसे। डेढ़ से दो लाख का प्रोडक्ट अगर आपके दुकान में नहीं होगा तो आपका दुकान ही खाली खाली लगेगा, तो इतने का प्रोडक्ट तो होना ही चाहिए। उसके बाद आप अगर किसी हॉस्पिटल के फ्रंट में हैं, अच्छी दुकान आपकी चल रही है, तो वहाँ पर आप अप्रॉक्स ट्वेंटी से थर्टी थाउजेंड तक मंथ का अर्न कर सकते हैं। और ये रेशियो इससे ज़्यादा भी जाएगा धीरे धीरे करके, जैसे जैसे आपका जो मेडिकल स्टोर है वो पुराना होता जाएगा, लोग उसके बारे में जानते जाएंगे, उसकी मार्केटिंग इंक्रीज़ होती जाएगी। यहाँ पर कुछ दवाइयाँ ऐसी होती हैं जिनमें आपको मार्जिन सिर्फ ट्वेंटी परसेंट मिलता है, बट कुछ ऐसी होती हैं जिसमें आपको साठ से सत्तर परसेंट का मार्जिन मिल जाता है। तो दवाइयों पर भी मैटर करता है कि आप किस टाइप की दवाइयाँ बेच रहे हो। ओके गाइस, अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो Instagram पर फॉलो ज़रूर कर लीजिएगा, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, या फिर आप Instagram पर जाके सर्च भी कर सकते हैं Anoop Singh underscore A S K. Video अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा। मैं मिलता हूँ आपको नेक्स्ट वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।